हम सब के जीवन में कई बार ऐसा होता है कि हम लक्ष के बिल्कुल निकट होते हैं परन्तु अचानक हमारे मार्ग जैसे बंद हो जाते हैं या फिर हम भ्रह्म में फस जाते हैं कभी कभी उस भ्रह्म से जूज कर हार मान लेते हैं कभी कभी उस भ्रह्म को ही लक्ष समझ लेते हैं और प्रत्यक स्थिती में हमारा लक्ष हम से दूर होता जाता है अब प्रश्ण ये उठता है कि ऐसे में क्या किया जाए और उत्तर है धैर मन जब अधीर होता है तब सोचने शमझने की ख्षमता खो देता है धम के माया जाल में फस जाता है और अंत तह ठक कर आर जाता है जबकि धीरज रखने से मन शान्त होता है आप एकागरचित होते हैं धम के माया जाल से निकल कर अपने लक्ष को देख पाते हैं इसे लिए धीरज रखना सीखें चुकि ये बहुत बड़ी शक्ती है